नमस्कार दोस्तों, मैं Rakesh Nandi, मेरे चैनल का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप टाइटल और थंबनेल देख के समझ गए होंगे आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। पिछले हफ्ते हमने एक वीडियो अपलोड किया था E M I moratorium three point O और Restructuring. अगर आपने वीडियो नहीं देखा आप देख सकते हैं। दस से बारह दिन पहले हमने फोरकास्टिंग किया था दोस्तों कि हो सकता है RBI है वो लोन का Restructuring ला सकती है, और सेम दोस्तों दो दिन पहले RBI ने अपना Restructuring है वो डिस्क्लोज किया है, उसको अनाउंस किया है। दोस्तों ये Restructuring की पॉलिसी क्या क्या है, ये Restructuring की पॉलिसी किस तरह से हमको इफेक्ट करने वाली है और ये किस तरह से हमारे लोन स्ट्रक्चर में ये इंक्लूड होने वाली है, दोस्तों यही सारे टॉपिक्स है आज के वीडियो में कवर करने वाला हूं। दूसरी खास बात दोस्तों, Moratorium थ्री पॉइंट ओ है ये अगस्त के बाद आने वाला है या नहीं, इसके लिए और लाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में पी I L दर्ज की है कोयम्बटूर ज्वेलर्स मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन ने। दोस्तों इसके बारे में भी मैं इसी वीडियो में ये टॉपिक कवर करने वाला हूं। दोस्तों शुरू से आखिर तक मेरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। अगर आपको दोस्तों लगता है कि ये इंफॉर्मेशन किसी के साथ शेयर करनी चाहिए तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और आपके नेटवर्क में इसको शेयर कीजिएगा। और फाइनेंस रिलेटेड ऐसी अपडेटेड और वैलिडेटेड इंफॉर्मेशन के लिए दोस्तों मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले हर एक वीडियो की इंफॉर्मेशन आपको रेगुलरली मिलती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि Restructuring किस तरह से RBI ने अभी डिक्लेयर किया है और हमारे लोन के अंदर ये किस तरह से इंक्लूड होने वाला है। मैं थोड़ी सी दोस्तों टॉपिक की गहराई में आपको ले जाना चाहूंगा। अगर Restructuring की बात करें तो पहली बात यह कि Restructuring है वो एक नया फंडा नहीं है। सिर्फ अभी कोविड नाइनटीन की वजह से RBI ने Restructuring को अभी इंक्लूड किया है, ऐसी कोई बात नहीं है। Restructuring का अगर मैं आपको हिस्ट्री बताऊं तो शुरुआत में दो हज़ार एक में RBI ने इसे इंट्रोड्यूस किया था सभी बैंक्स और एनईएफसी एनबीएफसी के लिए। दो हज़ार एक के अंदर ये इंक्लूड करने का रीजन ये था कि बहुत सारी आ, ऐसे लोन अकाउंट्स हैं जो एनपीए में कन्वर्ट हो जाते हैं। जब बैंक का फाइनल ऑडिटिंग होता है उस टाइम पे जब जब बैंक अपने एनपीए अकाउंट्स की संख्या ज्यादा बताती है तो बैंक है उसका मुनाफा हो वो कम आंका जाता है। तो इस वजह से अगर एनपीए अकाउंट्स की संख्या बढ़ जाती है तो इसका मतलब यह हुआ कि बैंक है वो घाटे में जा रही है। तो दोस्तों ये Restructuring है, ये पहले से पुराना फंडा है। अभी लेटेस्ट में जून सेवन दो हज़ार उन्नीस के अंदर RBI ने इसकी एक विंडो, Restructuring की विंडो तैयार की थी, जिसके अंदर बैंक्स है वो अपने एनपीए अकाउंट्स से बचाने के लिए इसको इंट्रोड्यूस कर सकती है सभी कॉर्पोरेट्स को, इंडिविजुअल्स को, एमएसएमईज को, ये सबको इसके अंदर शामिल कर सकती है। तो दोस्तों दो हज़ार उन्नीस के अंदर जब इसका स्ट्रक्चर तैयार किया गया था जून सात तारीख को, उसके बाद कोविड नाइनटीन की जब ये समस्या आई है, अब कोविड नाइनटीन के अंदर बहुत सारे ऐसे अकाउंट्स हैं जो एन पी ए के अंदर कन्वर्ट हो सकते हैं, ये कन्वर्ट ना हो उसके लिए फिर से RBI ने Restructuring है उसको इंट्रोड्यूस कर दिया है। दोस्तों आ, मैं आ, इसका और एक पॉइंट आपको बताना चाहूंगा कि ये एन पी ए है क्या, नॉन परफॉर्मिंग एसेट जिसे कहा जाता है। जनरली इसका क्राइटेरिया होता है कि जो भी लोन अकाउंट्स है आपके, ये लोन अकाउंट्स अगर नब्बे दिन के ऊपर पहुंच जाते हैं स्टैंडर्ड, तो ऐसे अकाउंट्स को नॉन परफॉर्मिंग असेट कहा जाता है। एक स्टैंडर्ड होता है, आप जब भी आपका सिबिल देखेंगे तो सिबिल रिपोर्ट के अंदर डी पी डी कहा जाता है, लोन आपका अकाउंट जो भी होता है उसके नीचे डी पी डी कहा जाता है। अगर आपका EMI रेगुलरली आप भरते हैं तो वो थर्टी तो जीरो डेज की डी पी डी आती है। अगर आपका एक महीने के लिए स्किप हो जाता है तो उसके अंदर डेज के अंदर काउंटिंग होता है, तो थर्टी डेज कहा जाता है। D P D, due dates pending, due pending dates इसको भी कहते हैं। तो दोस्तों ये इस तरह से नॉन परफॉर्मिंग, अगर आपका तीन महीने तक अगर आपका अकाउंट है आप EMI नहीं भर सकते हो तो एन पी ए के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। अब ये Moratorium का टाइम चल रहा है तो ऑलमोस्ट छह महीने के लिए ऐसे बहुत सारे अकाउंट्स है जिन्होंने अभी अपना EMI नहीं भरा है। तो बैंक के लिए अगर वो अब नेक्स्ट आने वाले टाइम में अगर फिर से अगर कोई कस्टमर पैसा नहीं भर सकते तो बैंक के लिए है वो एन पी ए के अंदर कन्वर्ट हो सकता है। तो दोस्तों ये एन पी ए से बचाने के लिए एक हथियार है ये यूज किया गया है जिसको Restructuring कहा गया है। एक नया पॉइंट है जिससे आपका लोन है वो आप एन पी ए के अंदर कन्वर्ट ना हो जाए या उसका अकाउंट है वो बिगड़ ना जाए। दोस्तों Restructuring की जो पॉलिसी है वो ये किस तरह से काम कर रही है, अभी ये Moratorium के बाद ये किस तरह से लागू होने वाला है, इसके प्रकाश इसके ऊपर मैं थोड़ा आपको प्रकाश डालना चाहूंगा। ये बहुत सारे वीडियोस उसके ऊपर बने हैं, अखबारों में खबर छपी है, लोगों को ज्यादातर पता ही है, फिर भी मैं एक बार इसके ऊपर रोशनी डालना चाहूंगा कि एग्जैक्टली Restructuring की पॉलिसी क्या है और ये किस तरह से हमारे लोन अकाउंट्स को इफेक्ट कर रही है। अगर Restructuring की बात करने जा रहा हूं आपको, इसमें ऐसा है कि RBI ने Restructuring का सारा का सारा पावर है वो अपनी रिस्पेक्टेड बैंक्स को और एन बी एफ सी को दिया हुआ है। इसमें जनरली क्या होगा कि बैंक या एन बी एफ सी है वो खुद डिसाइड करेंगे कि कौन से कौन से अकाउंट्स है वो Restructuring के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं, और इसका लास्ट में इंटीमेशन है वो थर्टी फर्स्ट दिसंबर दो हज़ार बीस तक इन्हें दे देना है RBI को। कौन से कौन से बैंक अकाउंट है, कौन से कौन से लोन अकाउंट है वो Restructuring के अंदर वो इंक्लूड कर सकते हैं। जनरली जब से Moratorium शुरू हुआ है, that is March दो हज़ार, फर्स्ट मार्च दो हज़ार बीस से, तो इसके पहले जो भी लोन अकाउंट थे इनका जीरो EMI बाउंस है, एक भी EMI बाउंस नहीं है। ऐसे लोगों को Restructuring के अंदर ऑटोमेटिक एलिजिबिलिटी मिल जाती है।
उसके बाद आपने Moratorium वन लिया है, Moratorium टू लिया है, तो आप स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट हो जाता है ये Restructuring की पॉलिसी के लिए। इसका जो एग्जीक्यूशन है वो नेक्स्ट दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस मार्च तक इनको इसका एग्जीक्यूशन है वो एनी how शुरू कर देना है। कॉर्पोरेट्स के लिए है वो जून दो हज़ार इक्कीस तक इसका एक्सटेंशन मिला हुआ है, और खास तो एम एस एम ई है और इंडिविजुअल्स है उनके लिए ये मार्च में एग्जीक्यूशन हो जाएगा। लेकिन इसका इंटीमेशन है वो बैंक खुद डिसाइड करेगी, एन बी एफ सी खुद डिसाइड करेंगे कौन से लोन अकाउंट्स है वो आ, ये RBI को आ, इस Restructuring की पॉलिसी में ला सकते हैं। लास्ट इसकी ड्यू डेट है इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस की। मैक्सिमम ये जो Restructuring है वो दो मेथड में होने वाला है। पहला मेथड है आपका जो लोन EMI है, या तो उसके अंदर चेंज ऐसा आ सकता है। दूसरा मेथड है आपके लोन के टेन ईयर में चेंज आ सकता है। इसका खास इसका जो मेन पॉइंट है, अगर आप जॉबलेस हो गए हैं, सैलरी में डिडक्शन आया है, आपके बिजनेस में कटौती हुई है, बिजनेस आपका शटडाउन की कैटेगरी में है, तो ये सारे जो मेन पॉइंट है वो बैंक के अंदर वेरीफाई हो गए, आपका प्रॉपर जस्टिफिकेशन मिलता है कि आपके फाइनेंशियल्स में किस तरह से कटौती हुई है, उसके बाद ही Restructuring है वो बैंक है वो इसको एक्सेप्ट करने वाली है। तो ये बात खास ध्यान में रखने वाली है। दूसरी बात, इसका मैक्सिमम टाइम लिमिट की मैं बात करूं तो इसका मैक्सिमम एक्सटेंशन है वो दो साल तक होने वाला है। तो इसकी टाइम लिमिट है ये दो साल तक होने वाली है Restructuring की। तीसरी बात, बैंक्स को इसके अंदर जो पावर दिया हुआ है, तो इस ये इसके अंदर टोटल तीन मेथड से आप बैंक है वो इसको रिस्ट्रक्चर करने वाली है। नंबर एक, आपका ये अभी जो लोन चल रहा है वो लोन को किस तरह से एडिशनल आपका ये जो EMI इंटरेस्ट ऐड हुआ है तो लोन को पूरा का पूरा उसका नया फॉर्मेट बना सकती है। नंबर दो, आपका जो लोन अभी चल रहा है आउटस्टैंडिंग प्रिंसिपल के ऊपर जितना भी एडिशनल पिछले छह महीने का EMI प्लस इंटरेस्ट जो जमा हुआ है उसको एक सेपरेट लोन में कन्वर्ट कर सकती है। ये नंबर दो। नंबर तीन, कुछ खास दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, कुछ खास ऐसे अकाउंट्स है जिनको अथॉरिटी दी गई है कि वो दो साल तक, आने वाले दो साल तक Moratorium है उसको एक्सटेंड कर सकते हैं, लेकिन ये गुने चुने और कुछ मिनिमम परसेंटेज अकाउंट के अंदर ही ये लागू होगा। तो ये भी बैंक को पावर दी गई है। तो ये तीनों चीजें हैं, ये आपके खुद की रिस्पेक्टेड बैंक्स है और एन बी एफ सी है वो डिसाइड करेगी और RBI को इसके बारे में सबमिट करने वाली है। अगर आप ये Restructuring की पॉलिसी के अंदर इंक्लूड होना चाहते हैं तो आपको खुद का बिजनेस का, आपका जॉब सैलरी जो डिडक्शन है उसका जस्टिफिकेशन देना होगा। बैंक वेरीफाई करने के बाद इसके बाद आगे बढ़ेगी। और खास आपका अभी तक सिबिल में कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, तो ही ये बात है वो आगे बढ़ सकती है। अब दोस्तों मैं बात करता हूं एक खास पॉइंट की।
E M I moratorium three point O क्या मिल सकता है या मिलना चाहिए, इसके अगेंस्ट में इसी इसी के लिए पी I L दर्ज की है कोयम्बतूर ज्वेलर्स मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन ने सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में पी I L दर्ज करने के लिए उन्होंने मेन दो पॉइंट लगाए हुए हैं। पहला पॉइंट यह है कि अभी कोविड नाइनटीन की वजह से जो लॉकडाउन हुआ है ये पूरी तरह से खुला हुआ नहीं है, इसकी वजह से बिल्कुल बिजनेस सही में बंद हो, हो चुके हैं और बिजनेस नहीं चल रहे हैं। दूसरा, इनका जब कामकाज नहीं चल रहा है उसके अलावा अब जब कामकाज शुरू हो सकता है, अनलॉकिंग हो, हो रहा है अभी, जब कामकाज शुरू हो सकता है उस टाइम पे भी इनके लेबर्स है वो अभी नहीं आए, मजदूर वर्ग है वो ये मैन्युफैक्चरर्स है उनके लिए काम नहीं कर सकते। तो फिर फिर से अगेन बात वहीं पहुंचेगी कि बिजनेस है अभी वो आगे नहीं बढ़ सकता है। तो ये पॉइंट की वजह से इनका Moratorium है वो एक्सटेंड होना चाहिए। पॉइंट की वजह से इनका बिजनेस नहीं चल रहा है तो Moratorium है नेक्स्ट एटीन मंथ्स के लिए एक्सटेंड होना चाहिए थर्टी फर्स्ट अगस्त के बाद। इसके लिए इन्होंने पी I L दर्ज की है। दूसरा पॉइंट ये है कि RBI ने कॉन्सिस्टेंटली एक सौ पैंतीस बेसिस पॉइंट की कटौती की है अपने ब्याज दर में। RBI ने जो वो बैंकों को ट्रांसफर करती है दो हज़ार उन्नीस से लेके दो हज़ार बीस तक अभी टोटल एक सौ पैंतीस बेसिस पॉइंट की कटौती की है RBI ने बैंक्स के लिए। अब हो ये रहा है कि बैंक्स है डायरेक्ट ये जो कटौती है ये ट्रांसफर नहीं कर रही है अपने कस्टमर्स को, तो कस्टमर्स को इसका फायदा नहीं मिल रहा है। ये मैं आपको अभी एक स्क्रीन पे बता रहा हूं किस तरह से RBI ने अपने रेट में कटौती की है लेकिन डायरेक्ट बैंक्स को नहीं पहुंचा है। देखिए ये डेट अगर मैं चार अप्रैल दो हज़ार उन्नीस की बात करूं, रेपो रेट जो था सिक्स परसेंटेज था, reverse repo rate five point seven five percent था। ये बैंक के अंदर जो सेविंग रेट्स होते हैं, ये सेविंग रेट्स की बात कर रहा हूं मैं, ये six point two five percent है। और वेटेड एवरेज जो लेंडिंग रेट है, मतलब बैंक जो आपको वेटेड एवरेज पे लोन देती है, अगर उसकी बात करूं तो नाइन पॉइंट एट फोर परसेंट था, चार अप्रैल दो हज़ार उन्नीस की बात है। अब मैं आगे अगर बात करूं दो हज़ार बीस में अगर मैं पहुंचता हूं, छह फरवरी दो हज़ार बीस में रेपो रेट छह परसेंट से घटते हुए पांच पॉइंट पंद्रह परसेंटेज तक पहुंच गया। रिवर्स रेपो रेट है ये घटते हुए चार पॉइंट नाइंटी परसेंट तक। अब बैंकों ने जो अब हमारा जो इन्वेस्टमेंट होता है, सेविंग होता है, ये कम करते हुए डायरेक्ट इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट है पांच पॉइंट चालीस परसेंट तक पहुंचा दिया। उसके सामने वेटेड एवरेज अगर आप लोन का इंटरेस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट देखें तो nine point five five percentage हुआ है, दो हज़ार बीस की बात है। अब लेटेस्ट में मई के अंदर आप बाईस मई दो हज़ार बीस में रेपो रेट चार परसेंट हो गया, reverse repo rate three point three five percent हो गया। उसके सामने जो लेंडिंग रेट है, लोन है, वो nine point three five percent पे मिल रही है, वेटेड एवरेज की मैं बात कर रहा हूं। तो दोस्तों ये कंसिस्टेंटली अगर आप चार अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से लेके बाईस मार्च दो हज़ार बीस तक की मैं बात करूं तो दोस्तों टोटल आपका रेट रेपो रेट है, रिवर्स रेपो रेट है, उसमें एक सौ पैंतीस बेसिस पॉइंट की कटौती हुई है, लेकिन उसके सामने जो हमें लोन मिलती है, हाउसिंग लोन है या मॉर्गेज लोन है, जो भी हम लोन लेते हैं, उसके ऊपर इतने सारे बेसिस पॉइंट की कटौती नहीं हुई है। तो ये भी खास जो RBI फायदा बैंक्स को और एन बी एफ सी को देती है, ये फायदा कस्टमर तक नहीं पहुंच पा रहा है, तो उसके बारे में भी खास कटौती की जाए और उसको भी कंसिडरेशन में लिया जाए, इसके लिए भी दूसरे पॉइंट में पी I L दर्ज की है। तो दोस्तों ये दोनों पॉइंट है, ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर एज ए पी I L दर्ज हुए है। अगर सुप्रीम कोर्ट इन पॉइंट के ऊपर गौर करती है तो ओवरऑल सभी कस्टमर्स को थ्रू आउट इंडिया में, पैन इंडिया में सभी कस्टमर्स को इसका लाभ मिल सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने अगस्त के लास्ट वीक में twenty first twenty fifth to twenty eighth August तक इसके बारे में फैसला सुनाने का फैसला लिया हुआ है। इसके बारे में पी I L का जो जवाब है उसका क्या फैसला आ सकता है उसके बारे में अट्ठाईस अगस्त तक की डेट कही है। तो दोस्तों आगे क्या फैसला हो सकता है, इसके बारे में क्या अपडेट हो सकता है, ये भी मैं आपको रेगुलरली अपडेट करता रहूंगा। अगर दोस्तों मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक कीजिए, आपको लगता है कि ये इन्फॉर्मेशन आपके नेटवर्क में शेयर होनी चाहिए तो इस वीडियो को शेयर कीजिए, और फाइनेंस रिलेटेड ऐसी अपडेटेड इंफॉर्मेशन के लिए दोस्तों मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आने वाले हर एक वीडियो की इंफॉर्मेशन आपको रेगुलरली मिलती रहे। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, गुड बाय।